क्यों भेंट किया जाता है नारियल जानिये क्या है कारण हमारे धार्मिक रिती रिवाजों में नारियल भेंट करना एक प्रमुख परमपरा है नारियल का महत्व हमारे पुराणों में, प्रथाओं में, परमपराओं में देखने को मिलता है धार्मिक और सहसकतिक शिष्टाचार में अन्य भलों को छोड़कर नारियल ही भेंट किया जाता है देवी देवताओं, विशिष्ट व्यक्तियों तथा मान्य अधितियों को मांगली के वं शुब अवसरों पर नारियल भेट करने की प्रथा प्राचीन काल से ही प्रचलित है इसका प्रचलन किसी विशेश अभिप्राय से ही हुआ होगा इस अभिप्राय को नारियल की स्वरूप और गुणों में खोजा जा सकता है दरसल नारियल अन्य सबी फ़लों से अलग हट कर है अधिकांश फ़ल, रंग बिरंगे और देखने में सुंदर होते हैं लेकिन नारियल के छिलका अत्यधी कठोर होता है मनुष का व्यक्तित्म भी नारियल के ही समान है सांसारी कटनाईयों और परिशानियों के कारण वो उपर से कठोर और कारकश होता है फिर भी वो भीतर से बहुत कुछ कोमा लेवम मधूर बना रहता है लेकिन जो लोग मीठी मीठी बातें करने वाले होते हैं वे भीतर से कठोर च्छली होते हैं बेर के फल की तरह नारियल भेंट देने का यही रहस्य है कि उपर से भले ही कठोर बने रहो लेकिन भीतर से सदै उनारियल के मर्म की तरह मृदुल और मधुर बने रहना नारियल के भीतर जो गरी का गोला होता है वो जीवन के मधुर मर्म का प्रतीक होता है इस दिक कभी खोकला नारियल भीट नहीं किया जाता सगे संबंधियों को प्रहे ये गरी का गोला ही भीट किया जाता है क्योंकि ये संबंध इतने मधूर होते हैं कि इनके साथ हम अपने करकश आवरण को उतार कर रख देते हैं नारियल का मर्मभाग, गरी, ब्रदुल और मदुर होने के साथ साथ सफेद भी होता है जो सतोगुन का प्रतीक है, सात्विक्ता से ही सललता आती है भेट का नारियल अंतह करण की सात्विक्ता का आदर्श भी प्रस्तुत करता है इस प्रकार जीवन के अनेक मांगलिक भावों का सूचक होने के नाते नारियल भेंट किया जाता है